बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel study room. Exercise ten B question number nine मैं करा रही हूँ और जो बुक मैं फॉलो कर रही हूँ वो है Oxford seventh edition new syllabus mathematics book one है। तो क्वेश्चन नंबर एट तक तो हमने कर लिया था और सबसे पहले कहना चाहूँगी कि जिस जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल बटन भी आप प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का आप लोगों को पता चलता रहे। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट तक तो हमने कर लिया था, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। ये जो फिगर मैंने बनाई हुई है ये आपकी बुक का क्वेश्चन नंबर नाइन की ये वही फिगर है जिसको हमने अभी सॉल्व करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बुक की फिगर से थोड़ा समझा दूं और फिर जब मैं सॉल्व करने लगूंगी तो फिर हम बोर्ड पे ही सॉल्व करके दिखा देंगे। अच्छा, ये है वो फिगर। यहाँ ये इन्होंने हमें मेंशन किया है कि इस फिगर में ए बी लाइन जो है ये ए बी लाइन है, ये जो है ये किसकी पैरेलल है, ये है सी ई के, ये लाइन सी ई है, ये दोनों लाइंस एक दूसरे के पैरेलल हैं। दूसरी बात इन्होंने कही D F is parallel to A C, ये लाइन एक और दिखाइए, ये है डी एफ, ये किसके पैरेलल है, ये इस लाइन ए सी के पैरेलल है। तो हमें क्या गिवन है, हमें ये बात तो पता है कि ये दोनों लाइंस एक दूसरे के पैरेलल हैं और D F and A C एक दूसरे के पैरेलल हैं, और साथ में ये भी बताया है कि ई डी एफ ये जो एंगल बन रहा है ये कितना है, फिफ्टी एट डिग्री, ये गिवन है हमें। हमें ये जो यहाँ से ये एंगल है जो इन्होंने गिवन है हमें फोर एक्स डिग्री और ये है सेवन वाई, यहाँ पर हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है और वाई की वैल्यू निकाल के हमें बताना है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ से स्टार्ट लेंगे। हमें पता है कि ये दोनों लाइंस जो हैं एक दूसरे के पैरेलल हैं, डी एफ और ए सी। अगर मैं इसको ऐसे एक्सटेंड कर दूं तो हमें ये भी पता है कि ये एंगल 58 डिग्री है, हमें ये वाला एंगल सबसे पहले मालूम करना है। अगर मैं क्या सबसे पहले अगर ये जो पैरेलल लाइंस हैं हम इसको नहीं देखते, सबसे पहले अगर हम ये देख लें कि ये स्ट्रेट लाइन है, कौन सी स्ट्रेट लाइन है, ई सी, ये स्ट्रेट लाइन है। और हमें ये पता है कि एडजेसेंट एंगल्स का जो सम है, स्ट्रेट लाइन के लिए हमें बात पता है कि एडजेसेंट एंगल्स का जो सम है वो किसके इक्वल होता है, 180 डिग्री के। तो इधर 58 हमें गिवन है, ये वाला एंगल हमने एफ डी सी, ये एंगल हमें मालूम करना है इज इक्वल टू 180 डिग्री। मैं सॉल्व करके आपको बोर्ड पे बताती हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। अच्छा, ये वही फिगर है, इधर हमें क्या गिवन है, ये 58 डिग्री हमें गिवन है। कौन सा एंगल है ये, ई डी एफ। अब हमें एक और बात पता है कि ये स्ट्रेट लाइन है, ई सी क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है, और स्ट्रेट लाइन के जो एंगल्स होते हैं, एडजेसेंट एंगल्स का जो सम होता है वो किसके इक्वल होता है, 180 डिग्री के। तो इधर मैं क्या लिख सकती हूँ, मैं इधर लिख सकती हूँ एफ डी सी, ये वाला एंगल एफ डी सी, हम इसको प्लस करेंगे नहीं एफ डी सी, ये वाला एफ डी सी, ये वाला एंगल हमने ये लिख लिया इधर, प्लस एक ये एंगल हो गया, इसको हमने सम किया, इसका एडजेसेंट क्या है 58 डिग्री, ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा 180 डिग्री के। ये हमने इधर, अ, प्रॉपर्टी लगा दी है कि एडजेसेंट एंगल्स का जो सम होता है स्ट्रेट लाइन पर, तो वो क्या होता है, वो होता है ऑन अ स्ट्रेट लाइन, वो 180 डिग्री होता है। तो इधर मैंने लिख दिया एफ डी सी, ये वाला angle plus 58 degree is equal to 180 degree. क्यों? क्योंकि ई सी जो है एक स्ट्रेट लाइन हमने कंसीडर करी है इस वक्त, ई सी जो है एक स्ट्रेट लाइन है और इसके जो एंगल्स का सम है वो कितना होगा 180 डिग्री। अब एफ डी सी इसकी मैंने वैल्यू निकाल ली 180, एफ डी सी किसके इक्वल हो जाएगा 180 माइनस 58 डिग्री, और इस तरह 180 में से 58 माइनस करेंगे तो 122 डिग्री आ जाएगा। एफ डी सी की वैल्यू जो है ये हमें पता चल गई, क्या पता चली 122 डिग्री एफ डी सी, ये हमने हमें पता चल गई है। अब हम, अ, इस जो पैरेलल लाइंस हैं इनकी, अ, हमें पता है, अभी हमें ये बात पता है कि ये लाइन ए बी पैरेलल है सी ई के और डी एफ लाइन जो है ये किसके पैरेलल है, ए सी लाइन के। अब सपोज करें, है नहीं आपके फिगर में, लेकिन मैंने इसको एक्सटेंड कर दिया आपको समझाने के लिए, ये मैंने इन दोनों लाइंस को अभी एक्सटेंड कर दिया। अब हमें क्या पता है कि ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब ये जो ट्रांसवर्सल चल के आ रहा है ये यहाँ से कट करता हुआ इस लाइन पे आया है, तो ये कट करता हुआ इस पॉइंट पे आया ट्रांसवर्सल और इसके पास ये जो एंगल बना था ये हमें पता है 122 डिग्री, ये हमने अभी निकाला। और हमें एक बात ये भी पता है कि जो ऑल्टरनेट एंगल्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। ये लाइन है और ये लाइन, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। इधर जो एंगल बन रहा है ट्रांसवर्सल और इस लाइन के बीच में वो 122 डिग्री जो कि हमने अभी निकाला है, इसके ऑल्टरनेट, इसके ऑल्टरनेट ये वाला एंगल ये भी तो 122 डिग्री होगा, ये भी 122 डिग्री होगा। क्यों होगा वो? वो इसलिए होगा कि ऑल्टरनेट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो मैं इधर लिखकर बता सकती हूँ कि D C A, D C A ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये सी पॉइंट है, ये एफ डी सी ये इस एंगल के इक्वल है, एफ डी सी इसके ये दोनों एंगल्स जो हैं ये इक्वल हैं। तो मैं इसको, अ, बताना भी है क्यों है इक्वल, कि ये ऑल्टरनेट एंगल्स हैं। कब? जबकि डी एफ ये वाली लाइन किसके पैरेलल है, इस वाली लाइन के, ए सी लाइन के पैरेलल है। तो ये कितना हो जाएगा, D C A, angle D C A हो जाएगा 122 डिग्री। हमें ये भी पता चल गया।
अब हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे कि हमें इधर किसकी वैल्यू निकालनी है, एक्स की। एक्स इधर है, इस पॉइंट पर हमें ये पता है कि कोई भी पॉइंट हो उसके अराउंड जितने एंगल्स होते हैं उनका जो सम होता है वो किसके इक्वल होता है, 360 डिग्री के। तो इस वाले पॉइंट की अभी हम बात करेंगे। अब मैं इधर क्या लिख सकती हूँ, इधर हम लिख सकते हैं डी सी ए, ये वाला एंगल, इसको क्या कह रहे हैं, D C A, D C A plus ये वाला, इस एंगल को इसके साथ हमने प्लस किया फोर एक्स डिग्री के साथ, और ये इस, इस पॉइंट के अराउंड जितने भी एंगल्स हैं इनका सम किसके इक्वल होता है, 360 डिग्री के। ये हमें प्रॉपर्टी पता है कि angles at a point 360 degree होता है, तो हमने ये लिख कर भी बता दिया। अब डी सी ए, ये मैंने आ, मुझे पता है डी सी ए किसके इक्वल है, ये है 122 डिग्री के। ये हमने अभी इधर से निकाला था कि ये ऑल्टरनेट थे। और plus four x degree is equal to three sixty degree. अब यहाँ से मैं एक्स की वैल्यू निकाल लूँगी, four x is equal to three sixty degree minus one twenty two degree, और यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, x is equal to two thirty eight, two thirty eight degree divided by four, और यहाँ x की वैल्यू मेरे पास आ रही है 59.5। ये आप लोग कैलकुलेट करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो ये 59.5 हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। जब डिग्री साइन हटाएंगे तो हम कह सकते हैं कि x किसके इक्वल है, 59.5। हमें x की वैल्यू पता चल चुकी है, अब हम y की वैल्यू निकालेंगे। अच्छा, आप y को देखिए, y जो है ये पॉइंट है A, इधर है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो एंगल है ये कितना है, सेवन वाई, ये तो सेवन वाई है। अब ये एंगल हमको मालूम करना है, ये हमें मालूम करना है। हम जब इस एंगल को मालूम कर लेंगे फिर हम क्या प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे कि एंगल्स एट अ पॉइंट जो है वो is equal to three sixty degree है। अब इस पॉइंट पर इसके अराउंड जितने भी एंगल्स हैं उनका जो सम है वो किसके इक्वल हो जाएगा, 360 डिग्री के। तो सबसे पहले हमें क्या मालूम करना है, ये तो पता है कि ये सेवन वाई है। अब हम बी ए सी ये वाला एंगल मालूम करेंगे। बी ए सी मालूम करने के लिए हमें क्या देखना है, हमें ये बात पता है कि एक ये लाइन है बी ए और ये है ई सी, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं और ये जो एक ये कनेक्ट हो रहा है, ये जो ट्रांसवर्सल यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, तो अब ये यहाँ इंटीरियर एंगल्स जो हैं इसके बी ए सी और ई सी ए, ये वाला एंगल और ये वाले एंगल, इन दोनों एंगल्स का जो सम होता है वो किसके इक्वल होता है, 180 डिग्री के। हम ये वाली प्रॉपर्टी भी लास्ट टाइम पढ़ चुके हैं कि ये इंटीरियर एंगल्स का जो सम है वो 180 डिग्री होता है। तो फिर हम देखते हैं यहाँ से B A C plus one twenty two, ये किसके है, 122 is equal to 180 degree, इन दोनों को ऐड कर देंगे और इज इक्वल टू 180 डिग्री कर देंगे। अब इधर मैं ये लिख लेती हूँ क्या कि बी सी ए, ये एंगल जो है इसको मैंने B B A C, B A C, B A C plus D C A, ये किसके इक्वल होंगे, ये 180 डिग्री के इक्वल हो जाएंगे। और हमें ये बताना भी है क्यों, क्योंकि ये इंटीरियर एंगल्स हैं। इंटीरियर एंगल्स जो होते हैं इनका सम 180 डिग्री होता है जब, और लाइंस भी हमें बतानी है कि लाइन ए बी जो है वो पैरेलल है सी ई के। ये हमने बी ए सी ये प्लस डी सी ए ये वाला एंगल, इन दोनों को ऐड कर दिया इज इक्वल टू 180 डिग्री, और ये इंटीरियर एंगल्स हैं जबकि ए बी लाइन जो है वो सी ई लाइन के पैरेलल है। अब इधर मैं लिख दूंगी बी ए सी, ये वाला तो मैंने ऐसे ही लिख दिया क्योंकि यही हमें मालूम करना है, प्लस डी सी ए हम मालूम कर चुके हैं वो कितना है 122 degree is equal to 180 degree. और यहाँ से बी ए सी ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा 180 डिग्री माइनस 122 डिग्री के। अब यहाँ ये देखिए इधर मैं बी ए सी को क्या लिख सकती हूँ, बी ए सी ये किसके इक्वल आएगा, 180 में से 122 मैंने माइनस किए तो 58 डिग्री इसकी वैल्यू आ जाएगी। ये हमको, ये हमें पता चल चुका है। अब इधर हम क्या करेंगे, इधर वही प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे जैसे हमने फोर एक्स में से इधर इधर हमने अप्लाई करी थी और हमने एक्स की वैल्यू निकाली थी, इधर भी हम यही करेंगे। हम एंगल्स जो हैं इसके अराउंड जितने हैं उनका सम जो है वो 360 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। तो इधर सॉल्व करते हैं हम, इधर हम लिख सकते हैं seven y plus B A C is equal to 360 degree, और इधर हमने बता भी दिया है कि angles at a point, किसी भी पॉइंट के अराउंड जितने एंगल्स होते हैं उनका सम 180 डिग्री होता है, इसलिए अब मैं इधर क्या लिख दूंगी, seven y is equal to three sixty degree minus B A C कितना uh, हमारे पास वैल्यू है, 58 डिग्री हमने मालूम करी थी बी ए सी की वैल्यू, तो इधर मैंने 58 डिग्री लिख दिया। अब y की वैल्यू हम इधर निकालेंगे, 360 में से 58 हम जब माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास आ जाएगी थ्री ज़ीरो टू, इधर वैल्यू आएगी three hundred and two divided by seven, ये सेवन इधर ले गए तो ये डिवाइड हो जाएगा और इस तरह y की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, forty three point one, point one degree, one decimal place तक लिया है तो इसलिए y की डिग्री साइन हटाएंगे तो हम कह सकते हैं कि y किसके इक्वल है, 43.1। हमें इस फिगर में x और y की वैल्यूज़ मालूम करनी थी और हमने यहाँ से स्टार्ट लिया था और प्रॉपर्टीज़ को अप्लाई करते हुए हमने x और y की वैल्यूज़ निकालनी है। और मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। Thank you.